हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Engineering Study पर। फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक है fire tube boiler. तो फ्रेंड्स, इससे पहले हमने देखा था बॉयलर ऑपरेशन in hindi, तो वो उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो आज हम देखते हैं fire tube boiler. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टाइप्स ऑफ steam boiler, या हम कह सकते हैं types of boiler and fire tube boiler. तो आपको अगर fire tube boiler के बारे में अच्छे से जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को अंत तक देखें, और जो नए व्यूअर्स हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल, बेल आइकन प्रेस कर दें। फ्रेंड्स, बॉयलर टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है fire tube boiler, दूसरा होता है water tube boiler. तो चलिए एक एक करके इसको डिस्कस करते हैं। पहले देखते हैं हम fire tube boiler. तो fire tube boiler नाम से ही क्लियर होता है। Fire tube boiler three words से मिल, थ्री वर्ड्स से मिलकर बना हुआ है, फायर ट्यूब एंड बॉयलर। मतलब ऐसा बॉयलर जिसकी ट्यूब्स में फायर हो, मतलब ऐसा बॉयलर जिसकी ट्यूब्स में हॉट गैसेज हो। तो इसको डेफिनेशन भी देखते हैं। तो in a fire tube boiler there are number of tubes through which hot gases are passed and the water surrounding surrounds these tubes. तो fire tube boiler में नंबर ऑफ ट्यूब्स होती हैं जिनमें हॉट गैसेज होती हैं और वाटर उसके सराउंडिंग रहता है, मतलब उसके चारों ओर वाटर रहता है, पानी रहता है। अब जैसे अगला है water tube boiler. तो जैसे हमने fire tube boiler को देखा था, वैसे ही हम देखते हैं water tube boiler क्या होता है। Water tube boiler मतलब जिसकी ट्यूब्स में वाटर हो और बाहर उसके हॉट गैसेज हो। तो यही इसकी डेफिनेशन में लिखा है, water tube boiler is the reverse of the fire tube boiler. मतलब fire tube boiler का रिवर्स होता है। Fire tube boiler में क्या होता है कि ट्यूब्स के अंदर हॉट गैसेज रहती हैं या ट्यूब्स के अंदर फायर रहती है, बाहर वाटर रहता है। अंदर water tube boiler में क्या होता है, अंदर बॉयल ट्यूब्स के अंदर वाटर होता है और ट्यूब्स के बाहर हॉट गैसेज रहती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं fire tube boiler के बारे में। तो fire tube boiler ये भी हमने डेफिनेशन पढ़ी थी। Fire tube boiler वो वो बॉयलर होता है जिसमें नंबर ऑफ ट्यूब्स होती हैं जिनमें हॉट गैसेज रहती हैं और उसके बाहर वाटर रहता है या पानी भरा हुआ रहता है। इसको देखते हैं फ्रेंड्स सही से। इसको चलिए समझते हैं सही से। These hot gas tubes are immersed in water in a closed vessel. तो ये जो हॉट गैस ट्यूब्स होती हैं ये वाटर में डूबी हुई रहती हैं एक क्लोज्ड वेसल में। ये इस फिगर से आप अच्छे से समझ सकते हैं। ये ट्यूब्स हैं, ये ट्यूब्स हैं, उनके बाहर क्या भरा हुआ है, वाटर भरा हुआ है, पानी भरा हुआ है, और ये ट्यूब्स जो हैं पानी के अंदर डूबी हुई हैं। ठीक है friends, actually in a fire tube boiler one closed vessel और cell contain water, sorry तो fire tube boiler में क्या होता है, एक क्लोज्ड वेसल होता है या सेल होती है जिसमें वाटर होता है, जिसमें पानी होता है। अब ये क्लोज्ड वेसल है या सेल है जिसके अंदर पानी भरा हुआ है, थ्रू विच पानी के बीच में से क्या होता है, हॉट ट्यूब्स आर पास्ड, मतलब गर्म ट्यूब जो होती हैं, मतलब जिसमें हॉट गैसेज रहती हैं, वो ट्यूब्स पास्ड होती हैं, वो ट्यूब्स उसमें से पास होती हैं। तो these fire tubes और hot gas tubes heated up the water and convert the water into steam and the steam remains in the same vessel. अब क्या होता है, अब वाटर बाहर भरा हुआ है, अंदर हॉट गैसेज हैं या ट्यूब्स में फायर है, तो उसकी अंदर जो हॉट गैसेज हैं उसकी वजह से पानी क्या होता है, गर्म होता है। पानी गर्म होने की वजह से स्टीम में कन्वर्ट होता है और इसमें स्टीम और जो वाटर होता है सेम वेसल में रहता है। तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं कि स्टीम और वाटर सेम वेसल में कैसे रहता है। तो उसको हम इस फिगर की मदद से आसानी से समझ सकते हैं। ये था पूरा क्लोज्ड वेसल, ये ट्यूब्स हैं जिनके अंदर हॉट गैसेज हैं, बाहर वाटर भरा हुआ है। तो इसमें ये आप देख सकते हैं, ये स्टीम डोम है, यहाँ पर ये स्टीम डोम है। इसके बाद ये सुपर हीटर हेडर है, सुपर हीटर हेडर के में ये सुपर हीटर एलिमेंट्स लगे हुए हैं और ये सुपर हीटेड स्टीम है। मतलब एक ही वेसल में, एक क्लोज्ड वेसल में वाटर और स्टीम दोनों रहती हैं fire tube boiler में। अब जब वाटर और स्टीम सेम वेसल में रहती हैं तो इसकी वजह से क्या होता है, fire tube boiler high pressure पे, मतलब वेरी हाई प्रेशर प्रोवाइड नहीं कर सकता है, वेरी हाई प्रेशर प्रोड्यूस नहीं कर सकता। आपसे बहुत ज़्यादा इंटरव्यू में पूछा जाता है कि fire tube boiler बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर पे नहीं वर्क कर पाता, उसका क्या रीज़न है? तो फ्रेंड्स उसका रीज़न ये होता है कि उसमें वाटर और स्टीम सेम वेसल में रहती हैं, सेम वेसल में रहने की वजह से ये बहुत वेरी हाई प्रेशर पर ये स्टीम प्रोड्यूस नहीं कर पाता है। जनरली ये स्टीम प्रोड्यूस कर पाता है साढ़े सत्रह किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर की या नौ मीट्रिक टन पर आवर की ये स्टीम प्रोड्यूस कर पाता है। तो यहाँ आप इसकी एक बार देख सकते हैं, ये fire tube boiler होता है, फर्नेस होती है, फर्नेस में ये ट्यूब्स के अंदर क्या रहती हैं, हॉट गैसेज रहती हैं और बाहर वाटर भरा हुआ होता है। तो ये कुछ इसकी कंस्ट्रक्शन टाइप की है। अब एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी देखते हैं कि fire tube boiler के क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो अभी हमने इसमें fire tube boiler को केवल समझाया है, अभी fire tube boiler की कंस्ट्रक्शन अभी हम नेक्स्ट वीडियो में अपनी डिस्कस करेंगे, उसमें और अच्छे से आपको समझ में आएगा fire tube boiler. अभी हम देखते हैं एडवांटेजेस and disadvantages of fire tube boiler. तो पहले देखते हैं advantages of fire tube boiler. Fire tube boiler का पहला एडवांटेज होता है it is quite compact in construction, construction में क्वाइट कॉम्पैक्ट रहता है।
दूसरा इसका एडवांटेज है कि the fluctuation of steam demand can be met easily. Fluctuations रहते हैं या फ्लक्चुएशंस ऑफ स्टीम डिमांड रहती है वो इजीली मेट हो जाती है। It is also quite cheap, ये काफ़ी सस्ता भी होता है। तो ये इसके कुछ एडवांटेजेस हैं fire tube boiler के। तो अब इसके देखते हैं डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं fire tube boiler के। तो चलिए फ्रेंड्स इसके डिसएडवांटेजेस देखते हैं। तो पहला डिसएडवांटेज इसका ये है, as the water required for the operation of the boiler is quite large, क्योंकि बॉयलर के ऑपरेशन के लिए बहुत ज़्यादा वाटर की ज़रूरत होती है, तो उसमें जो स्टीम प्रेशर, जो हमें डिजायर्ड प्रेशर चाहिए होता है उसको पाने के लिए हमें बहुत टाइम लग जाता है, बहुत देर में प्रेशर राइज होता है। वाटर ट्यूब बॉयलर में तो क्या होता है, प्रेशर राइज हमारा इजीली हो जाता है, लेकिन fire tube boiler में जब हम प्रेशर राइज करते हैं, उसको लाइट अप करते हैं, तो उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है एक डिजायर्ड प्रेशर पर आने के लिए। ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज होता है fire tube boiler का। दूसरा डिसएडवांटेज अभी हमने पीछे भी पढ़ा था कि वाटर और स्टीम सेम वेसल में रहती हैं, इसलिए ये वेरी हाई प्रेशर पर स्टीम प्रोड्यूस नहीं कर सकता, पॉसिबल नहीं है वेरी हाई प्रेशर पर स्टीम प्रोड्यूस करना। तीसरा इसका डिसएडवांटेज क्या होता है, the steam received from the fire tube boiler is not very dry. जो स्टीम होती है fire tube boiler से जो रिसीव्ड होती है वो बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होती है, मतलब टोटली सुपर हीटेड स्टीम हमें उससे नहीं मिल पाती है। एक्चुअली हम सुपर हीटेड जोन का भी यूज उसमें करते हैं, सुपर हीटर्स का भी यूज उसमें किया जाता है, लेकिन हमें फिर भी ज़्यादा ड्राई स्टीम नहीं मिल पाती है। तो ये कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस थे fire tube boiler के। तो उम्मीद है कि fire tube boiler आपको समझ में आया होगा फ्रेंड्स। तो thanks for watching this video. अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.